दोस्तों, गेहूँ का आटा हमारे घरों में बहुत आसानी से मिल जाती है और गेहूँ के आटा से आप सभी ने बहुत सारी रेसिपी बनाई भी होगी, लेकिन जो मैं यूनिक सी रेसिपी आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, आपने कभी नहीं ट्राई किया होगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और हेल्दी भी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले सोयाबीन को हम पानी में भिगो देंगे। आप चाहे तो गर्म पानी में भिगो सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल पानी में भिगो रही हूँ। ये जल्दी फूल जाती है, दो से तीन मिनट समय लगता है फूलने में। तो दो से तीन मिनट तक इसको रख देंगे फूलने के लिए। तब तक हम आटा का डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं नाश्ता बनाने के लिए एक कटोरी आटा ली हूँ और इसमें डाल देना है तीन छोटी चम्मच सूजी, बारीक या मोटा जो भी आपके पास है ले सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। और मोयन के लिए तेल या घी जो भी आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छा से मिला लेंगे ताकि जो तेल घी हम डाले हैं अच्छा से मिल जाए। तो देख सकते हैं आटा में पूरी तरह से अच्छा से मिल गई है। हाथों में इस तरह से बांधेंगे तो ये मुठिया की तरह बन जा रही है। तो एकदम पूरी तरह से अच्छा से इस तरह से मिला लेना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा को गूँथ के तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा ये ना सख्त रहे और ना बहुत ज़्यादा ये नरम रहे। जैसा हम चपाती बनाते हैं उतना ही नरम इसको गूँथ के तैयार करना है। तो देख सकते हैं चपाती जैसा हम बनाते हैं उतना ही नरम है। इसको हम रख देते हैं पाँच मिनट के लिए ढककर। तब तक सूजी अच्छे से फूल जाएगी, थोड़ा ये सख्त हो जाएगी। तब तक सूजी फूल रही है और यहाँ पे देख सकते हैं सोयाबीन भी अच्छे से ये फूल चुकी है। तो ज़्यादा समय नहीं लगा फ्रेंड, दो से तीन मिनट का लगभग लगा होगा। और अच्छा से फूल गई है और मैंने अच्छे से इसको धो लिया है और इसको पूरी तरह से इसका जो पानी है निचोड़ के निकाल देंगे। अब एक मिक्सिंग जार में सभी सोयाबीन को डाल देना है। तो फ्रेंड आप लोग के यहाँ इसको क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ तो इसको सोयाबीन बोलते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। कहीं कहीं सोयाबाड़ी भी बोलते हैं इसको। अब इसी के साथ लेंगे कच्चा मूंगफली का दाना। तो रोस्ट किया हुआ नहीं लेना है, कच्चा लेना है। और साथ में तीखा के लिए दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे खड़ा साबुत, और धनिया की पत्ती डाल देंगे। तो डंठल नहीं डालना है, उसका सिर्फ पत्ती तोड़ के डालना है। अब इसको पीस लेंगे दरदरा, पानी बिल्कुल भी नहीं यूज करना है। तो देख सकते हैं कि फ्रेंड दरदरा ये पिसा गई है। इस तरह से पीस के तैयार करना है, बहुत इसको बारीक नहीं पीसना है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। ये बिल्कुल रेडी है बनाने के लिए।
गैस पे मैंने पेन लिया है, आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं और इसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। और इसके बाद तेल जब गर्म हो जाए तो सोयाबीन जो है डाल देना है और मीडियम लो फ्लेम पे इसको भून लेना है तीन से चार मिनट तक। तो हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है, मीडियम लो फ्लेम पे भूनेंगे तो बहुत अच्छा से भुना जाएगी। तो तीन से चार मिनट तक मैंने भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का आलू। तो आलू को आप चाहे मैश करके या कद्दूकस करके डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें नमक, हल्दी पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा। चटपटा सा फ्लेवर के लिए इसमें डाल देंगे शेजवान चटनी। आप चाहे तो टमाटो केचप एक छोटी चम्मच डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे नींबू का रस, लगभग एक चम्मच छोटी चम्मच से। अब इन सब चीज़ों को अच्छा से मिला लेंगे। बाकी मसाला इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है फ्रेंड, इतना ही मसाला से काफ़ी चटपटा फीलिंग बनकर तैयार होगी। तो अच्छा से इसको भून लेंगे दो से तीन मिनट तक। तो देख सकते हैं अच्छा से पक गई है, भुना भी गई है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अभी निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में इसको। और यहाँ पे आटा अच्छे से फूल गई है, तीन से चार मिनट हो गई है, काफ़ी अच्छा से फूल गई है। देख सकते हैं जो सूजी हमने इस पर डाला था, सूजी डालने से फ्रेंड काफ़ी क्रिस्पी बनेगी और खस्ता बनेगी। अब इसको बड़ा सा लोई बनाएंगे, इसको अच्छा से इसको मसलते हुए इसको गोलियाँ लेंगे। तो देख सकते हैं कि एकदम चिकना चिकना हो गया है। इस तरह से हाथों से दबाएंगे, उंगलियों से। अब थोड़ा सा आटा लगाएंगे, गेहूं का आटा या मैदा लगा सकते हैं। अब इसको उंगलियों से दबाने के बाद बेलन से इसको बेल लेंगे। तो बड़ा साइज में इसको बेलना है, थोड़ा लंबे आकार में बेलना है। तो देख सकते हैं कि मैंने बड़ा साइज में बेल कर तैयार कर लिया है और आप लोग को मैं दिखा दे रही हूँ कि रोटी कितना पतला इसको बेल कर तैयार करना है इस तरह से। अब इसके ऊपर जो हम मसाला बनाकर तैयार करें हैं सोयाबीन का, वो मसाला लेंगे और इसको सिलेंडर का शेप देंगे, लंबा इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए मसाला को सिलेंडर शेप में बना लेते हैं। मसाला काफ़ी ठंडी हो गई है और हल्का हल्का गर्म भी रहेगी तो भी बना सकते हैं। और एक साइड इसको इस तरह से रखेंगे और इसको अच्छा से उंगलियों से सेट कर देंगे पूरी तरह से। सेट करने के बाद एक किनारे इस तरह से पकड़ेंगे और इसको फोल्ड करते हुए इस तरह से अच्छा से इसको मोड़ लेंगे और बाकी जो आटा बची है इसके ऊपर इस तरह से सेट कर देंगे। अब इसको हाथों से इसको प्रेस करते हुए इस तरह से बढ़ा लेंगे, थोड़ा और बड़ा हो जाए। और बाकी जो ऊपर लेयर बची है उसको उंगलियों से इस तरह से चिपका देंगे ताकि ये खुले ना। तो बड़ा शेप में इसको कर लेना है, हल्का हल्का सा इसको उंगलियों से दबाते जाना है ताकि ये थोड़ा चौड़ा हो जाए और बेलन से इसको बेल लेना है ताकि ऊपर के साइड भी अच्छा से चिकना हो जाए।
तो देख सकते हैं फ्रेंड, अच्छा से चिकना हो गया है दोनों तरफ इस तरह से। अब चाकू की मदद से हम इसको कटिंग करेंगे। पहले साइड का कटिंग करके हम निकाल देंगे, बाद में इसको भी हम इस्तेमाल कर लेंगे। अभी इसको सीधा नहीं काटना है, इसको थोड़ा तिरछा काटना है इस तरह से। तो इस ये दो इंच या ढाई इंच के चौड़ा में इसको आप काट सकते हैं। जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप काट सकते हैं। साइड का हम अलग कर देंगे, बाद में इस्तेमाल कर लेंगे। इस तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इस पर हम बनाएंगे डिज़ाइन। तो हमें लेना है एब्रो चिमटी इस तरह से, और थोड़ा सा हल्का सा तेल लगा लेना है ताकि चिमटी चिपके ना। अब इस तरह से दबाते हुए किनारे चिमटी के अंदर इसको दबाते हुए इस तरह से बनाना है। तो फ्रेंड बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है और देखने में भी बहुत सुंदर लगती है और खाने में तो पूछिए मत, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगती है। आप जिसको भी इस तरीक़ा से बनाकर सर्व करेंगे आपसे ज़रूर से पूछेगा ये डिज़ाइन आपने कैसे बनाया है और कहाँ से सीखा है। इतनी खूबसूरत डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है इतना आसान तरीक़ा से। इस तरह से डिज़ाइन बनाने के बाद में तो देख सकते हैं दोनों जो लाइन है वो दोनों लाइन को आपस में ज्वाइंट करना है। ये दोनों लाइन है ना, देख सकते हैं बहुत अच्छा से दिख रहा है। ये दोनों लाइन को चिमटी के अंदर इस तरह से फंसाते हुए इसको ज्वाइंट कर देना है। तो इस तरह से बहुत सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है। तो ज़्यादा ज़्यादा दूर पे नहीं, थोड़ा नज़दीक नज़दीक में इस तरह से बनाना है और इस तरह से डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए है ना फ्रेंड, कितना आसान है, बहुत ही आसान है। तो चलिए इसी तरह से सभी नाश्ता को हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कितना सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। कोई भी नहीं कहेगा कि ये एब्रो चिमटी से डिज़ाइन बनाया हुआ है। तो चलिए अब दूसरा भी हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो एक बात का मैं आप लोग को याद दिला दे रही हूँ फ्रेंड, आज की हमारी गेहूं की आटा की ये रेसिपी आप लोग को कैसी लग रही है, अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल पर जो फ्रेंड नए नए आए हुए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक तुरंत का तुरंत वो वीडियो पहुँच जाए। और जो फ्रेंड फेसबुक पेज पे देख रहे हैं वो फ्रेंड भी फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। तो इस तरह से फ्रेंड सभी नाश्ता को बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने छः नाश्ता को बना लिया है। अब लेंगे मैदा। तो यहाँ पे मैंने तीन छोटी चम्मच मैदा लिया है और पानी डाल के इसको गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार कर लेना है। अब एक नाश्ता को उठाएंगे और उठाने के बाद में अब जिस तरफ कटिंग हुई है उसको इस तरह से डुबोएंगे। और यहाँ पे मैंने ब्रेड को पाउडर बना कर लिया है। अब ब्रेड को इस तरह से चिपका देंगे, अच्छे से कोटिंग कर देंगे। तो दोनों तरफ इसी तरह से कर लेना है। तो अच्छे से कोटिंग कर लेना है और ऊपर के साइड छोड़ देना है। और तेल को गरम कर लेना है और तेल में डाल देना है। इसी तरह से दूसरी नाश्ता को भी पेस्ट में इसको अच्छा से कोटिंग कर देंगे एक साइड। और ब्रेड के जो चूरा हम बनाकर रखे हैं उसमें इस तरह से लगाएंगे और तेल में डाल देंगे। तो इसी तरह से नाश्ता को तेल में डाल देना है। और गैस का फ्लेम बहुत हाई नहीं रखना है और ना बहुत ज़्यादा मीडियम रखना है, बीच में ही रखना है। जैसे ही नीचे सुनहरा गोल्डन हो जाए और ऊपर के साइड भी पलट देना है। तो उलटते पलटते इसको तीन से चार मिनट तक इसको तेल में फ्राई कर लेना है। जैसे ही ये लाल हो जाए मीडियम लो फ्लेम कर देना है गैस को, ताकि अच्छा से ये सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए और अच्छा से क्रिस्पी हो जाए अंदर तक। तो चार से पाँच मिनट का समय फ्रेंड लग गया है, सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ गया है। अब इसको हम तेल में से छान कर निकाल लेंगे। तो काफ़ी क्रिस्पी है फ्रेंड, ये तेल भी बिल्कुल भी नहीं सोखती है। और इसी तरह से सभी नाश्ता को बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब चलिए सर्व करने के लिए ये लीजिए फ्रेंड, गेहूं के आटा का एकदम क्रिस्पी खस्ता नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। मैंने इसको बहुत ही अलग तरीका से बनाया है, काफ़ी हेल्दी है, स्वादिष्ट और साथ में बहुत ही ज़्यादा चटपटा और क्रिस्पी है। तो अंदर से लेकर ऊपर तक बहुत ही ज़्यादा ये खस्ता है। मैं तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। तो आप लोग भी ज़रूर ज़रूर से ट्राई करिएगा। अगर आज की रेसिपी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। और इस नाश्ता को आप बच्चों का टिफ़िन में भी दे सकते हैं या आप सफ़र में कहीं आप जा रहे हैं तो बनाकर आप ले जा सकते हैं, दो दिन तक इसको खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है। तो I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अब कल मिलेंगे आप लोग से नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय।